Lawley Road अंग्रेजी कहानी, प्रसिद्ध लेखक आर के नारायण की। लॉले रोड एक इंग्लिश कहानी है जिसको यहाँ पर हिंदी में प्रस्तुत किया जा रहा है। बातूनी राम ने कहना शुरू किया, बहुत सालों तक मालगुड़ी के लोगों को पता ही नहीं था कि यहाँ कोई municipality भी है और इससे कस्बे का कोई नुकसान भी न था। बीमारियाँ अगर वे शुरू भी होती तो कुछ दिन बाद खुद ब खुद ख़त्म हो जाती। ख़त्म तो उन्हें होना ही होता था। धूल और गंदगी हवा को उड़ा ले जाती, नालियाँ भरकर बह निकलती, लेकिन खुद ही खाली भी हो जाती। municipality को ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत ही न पड़ती। लेकिन 15 अगस्त 1947 को देश आज़ाद होने के बाद अचानक दृश्य बदलने लगा। उस दिन देश भर में हिमालय से कन्याकुमारी तक जितने जोश खरोश के साथ जश्न मनाया गया, उसकी दुनिया में, इतिहास में दूसरी कोई मिसाल नहीं है। हमारी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन भी उत्साह से भर उठी। सारा सड़कों पर झाड़ू लगाई गई, नालियों का कचरा साफ किया गया, हर मोहल्ले में झंडे फहराए गए, झंडे के तले गाते बजाते बड़ी धूमधाम से जुलूस निकाले गए। म्यूनिसिपल चेयरमैन की बालकनी पर खड़े होकर संतोषपूर्वक कहा, इस महान अवसर पर हमने भी काफ़ी कुछ कर लिया। मेरा ख्याल है कि कमेटी के जो सदस्य उनके साथ थे, उनमें से एक दो ने उनकी आंखों में आंसू भी देखे। उन्होंने लड़ाई के ज़माने में सेना को कंबल बेचकर बड़ी आमदनी की थी और बाद में उस पैसे का सदुपयोग चेयरमैन का पद प्राप्त करने में किया था। यह भी अपने आप में एक लंबी कहानी है, लेकिन यहाँ हम उसका जिक्र नहीं करेंगे। यहाँ मैं एक दूसरी कहानी बताने जा रहा हूँ। चेयरमैन को आज़ादी का जश्न मनाने में जो खुशी हासिल हुई वह ज़्यादा देर तक नहीं रही। हफ्ते भर बाद जब झंडे वगैरह उतार दिए गए, वे बहुत निरुत्साहित हो उठे। मैं उनसे मिलने प्रायः हर रोज़ जाता था, क्योंकि राजधानी से निकलने वाले एक अखबार के लिए मैं खबरें भेजने का काम करता था, जिसके लिए वे दो इंच छपी खबर के लिए दो रुपये के हिसाब से पारिश्रमिक देते थे। इस तरह हर महीने इसमें दस पाँच इंच के करीब मेरी भेजी गई खबरें छप जाती थी, जो ज़्यादातर उसके कामों का अच्छा पक्ष ही सामने रखती थी। इस कारण मैं उनका प्रिय व्यक्ति भी बन गया था। मैं चेयरमैन के दफ्तर में आता जाता ही रहता था। अब वे इतने उदास दिखे कि मुझे पूछना ही पड़ा, क्या बात है चेयरमैन साहब? मुझे लगता है कि हमने कुछ ज़्यादा नहीं किया। वह बोले, किस बारे में? इस महत्वपूर्ण दिन की महिमा बढ़ाने के लिए।
वे फिर कुछ देर तक सोचते रहे, फिर कहने लगे, जो हो, मैं इसके लिए कुछ बड़ा काम ज़रूर करूँगा। सबने तुरंत फैसला लिया कि aazadi के सम्मान में शहर की सभी सड़कों और पार्कों के नाम बदलकर महापुरुषों के नामों पर रख दिए जाएंगे। इसकी शुरुआत मार्केट स्क्वायर के पार्क से की गई। अब तक इसे कोरोनेशन यानी राजगद्दी पार्क के नाम से जाना जाता था। हालांकि यह किसी को स्पष्ट नहीं था कि इसकी राजगद्दी रानी विक्टोरिया की या सम्राट अशोक की। अब पुराने बोर्ड को हटाकर मैदान में डाल दिया गया और उसके स्थान पर हमारा हिंदुस्तान पार्क का नया बोर्ड शान से लगा दिया गया। इसके बाद दूसरा परिवर्तन स्वीकार करने में बड़ी दिक्कतें पेश आई। महात्मा गांधी रोड सबसे आकर्षक नाम था। आठ विचित्र वार्डों के प्रतिनिधि यह नाम अपने यहाँ की सड़क के लिए चाहते थे। छह और प्रतिनिधि थे जो चाहते थे कि उनके घर के सामने की सड़क का नाम नेहरू रोड या नेताजी सुभाष बोस रख दिया जाए। झगड़ा इस कदर बढ़ा कि मुझे लगा कहीं मारपीट ही ना हो जाए। एक क्षण तो ऐसा आया कि पूरी कमेटी पागल हो उठी। उसने तय किया कि चार अलग अलग सड़कों को एक ही नाम दे दिया जाए। अब जनाब, दुनिया के सबसे ज़्यादा लोकतंत्र देशभक्त देश में भी यह नहीं हो सकता कि दो जगहों को एक ही नाम दे दिया जाए। खैर, नाम बदल दिए गए और पंद्रह दिन में हालत यह हो गई कि नए नामों के कारण यह बताना मुश्किल हो गया कि कौन सी जगह कहाँ है। Market road, north road, Chitra road, Vinayak Mudali street, सब नाम खत्म हो गए। इनके स्थान पर नए नाम आ गए। चार जगहों के एक ही नाम और सब मंत्रियों, उपमंत्रियों और कौंसिल सदस्य सभी के नाम रख दिए गए। लेकिन इससे बहुत गड़बड़ हो गई। चिट्ठियाँ जहाँ पहुँचनी होती थी वहाँ न पहुँचकर पता नहीं कहाँ पहुँच जाती थी। लोग ठीक से बता नहीं पाते थे कि वे कहाँ रहते हैं। पुराने परिचित नामों के बदल जाने से शहर जंगल में बदल गया। चेयरमैन यह काम करके बहुत खुश था, लेकिन यह खुशी भी ज़्यादा दिन तक न रही। कुछ दिन बाद उस पर फिर एक दौरा पड़ा कि कुछ और काम करना चाहिए। लॉली एक्सटेंशन और मार्केट के मिलन स्थल पर एक मूर्ति लगी थी। लोग इस मूर्ति के के इतने अभ्यस्त हो गए थे कि वे उसे न देखते थे और न जानते थे कि यह मूर्ति किसकी है। चेयरमैन को अचानक याद आया कि यह सर फ्रेडरिक लॉली की मूर्ति है। उसी के नाम पर एक्सटेंशन का नाम रखा गया था। अब इसका नाम गांधीनगर रख दिया गया था, इसलिए इस मूर्ति को यहाँ ज़रूरत नहीं थी। कमेटी ने एक मत से इसे हटाने का फैसला कर लिया। चेयरमैन के साथ सब सदस्य दूसरे दिन मूर्ति के पास पहुँचे। तब उन्हें पता चला कि मूर्ति उनसे भी बीस फीट ऊंची है और उसकी नींव में पिघला सीसा भरा हुआ है। उन्होंने पहले यह सोचा था कि अपने निश्चय की ताकत से वे इस क्षत्रप की मूर्ति को वहाँ से हटा देंगे, लेकिन अब उन्होंने पाया कि यह तो पर्वत की तरह मजबूत आधार पर खड़ी है। अब उन्हें ज्ञात हुआ कि अंग्रेजों ने उनके देश में अपना साम्राज्य बहुत मजबूत आधार पर खड़ा किया था, लेकिन इससे कमेटी का निश्चय और भी दृढ़ हुआ। मूर्ति हटाने के लिए शहर का कुछ हिस्सा तोड़ना भी पड़ जाए तो भी वे पीछे नहीं हटेंगे। उन्होंने सर फ्रेडरिक लॉली का इतिहास भी खोज निकाला। उन्हें पता चला कि लॉली यूरोप के शैतान एटिला द हून और नादिरा शाह का सम्मिश्रण था और मैकियावेली की तरह चालाक था। उसने तलवार के बल पर भारतवासी वासियों पर अधिकार जमाया और जहाँ से भी विरोध की जरा सी भी खबर आती, उस जगह को बर्बाद करके ही दम लेता। वह भारतीयों से तब तक नहीं मिलता था जब तक वे घुटनों के बल चलकर उसके पास नहीं आते थे। लोग रोज़मर्रा का कामकाज छोड़कर मूर्ति के इर्द गिर्द घूमने कर सोचने लगे कि उन्होंने इस आदमी को इतने दिन तक बर्दाश्त कैसे किया। अब वह सामने खड़ा नफरत की मुस्कान से उन्हें देख रहा था। उसके हाथ पीछे बंधे थे और कमर से तलवार लटक रही थी। इसमें संदेह नहीं है कि वह इतिहास का सबसे जालिम शासक था, जिसकी तस्वीर विग लगाए, ब्रिचेज और सफ़ेद वेस्टकोट पहने सख्त नज़र के सामने देखते भारतीय इतिहास में ब्रिटिश युग के शासकों की तस्वीर सबको याद है। वे यह सोच सोच कर कांपने लगे कि ऐसे कठोर शासक के अधीन उनके पूर्वज किस प्रकार जीवन बिताते रहे होंगे। इसके बाद कमेटी ने इस काम के लिए टेंडर मांगे। एक दर्जन ठेकेदारों ने टेंडर भरे, जिसमें से सबसे कम पचास हज़ार रुपये का था। मूर्ति को वहाँ से हटाकर कमेटी के दफ्तर तक पहुँचाना था, जहाँ यह विचार किया जा रहा था कि इसे रखा कहाँ जाएगा। चेयरमैन ने सोच विचार करके मुझे बुलाया और कहा, तुम इसे क्यों नहीं ले जाते? अगर तुम इसे अपने खर्च से उठा ले जाओ तो मैं तुम्हें यह मुफ्त में दे दूँगा। अभी तक मैं सोचता था कि कमेटी के लोग पागल हैं, लेकिन अब मैंने पाया कि मैं भी उन्हीं की तरह पागल हूँ। अब मैं मूर्ति से होने वाले लाभ का हिसाब किताब बिठाने लगा। अगर मूर्ति को तोड़ने और यहाँ तक लाने में मेरे पाँच हज़ार रुपये खर्च होते हैं, मैं जानता था कि ठेकेदार बहुत ज़्यादा पैसा मांग रहे हैं और उसकी धातु की बिक्री से मुझे छः हज़ार प्राप्त होते हैं। तीन टन धातु का पैसा बहुत ज़्यादा भी मिल सकता है। मैं इसे ब्रिटिश म्यूज़ियम के वेस्टमिंस्टर को भी बेच सकता हूँ। तब फिर मैं अखबार को खबरें भेजने का काम छोड़ दूँगा। कमेटी ने बहुत जल्द मूर्ति मुझे मुफ्त देने का प्रस्ताव पास कर दिया। अब मैं काम करने की तैयारी करने लगा। मैंने बहुत ज़्यादा ब्याज देने का लालच देकर अपने ससुर से रुपया उधार ले लिया। पचास कुलियों की टीम बनाई जो मूर्ति की नींव उखाड़ने का काम करेंगे। मैं उनके ऊपर गुलामों से काम लेने वाले मालिक की तरह खड़ा हो गया और ज़ोर ज़ोर से हुक्म देने लगा। वे शाम को छः बजे कार्य बंद कर देते थे और सवेरे फिर शुरू कर देते थे। मैं उन्हें ख़ास तौर से कोप्पल गांव से लाया था, जहां के लोग मैमी जंगल के पेड़ काटने से मजबूत हो जाते हैं। दस दिन तक फावड़े चलाते रहे। नींव में जहाँ तहाँ थोड़ी बहुत दरारें पड़ी, लेकिन इससे कुछ ज़्यादा न हो सका। मूर्ति जगह से हिलने का नाम ही नहीं ले रही थी। मुझे डर लगा कि इस तरह तो पंद्रह दिन में मेरा दिवाला निकल जाएगा। अब मैंने जिला मजिस्ट्रेट से डायनामाइट के कुछ टुकड़े खरीदने की आज्ञा प्राप्त की और उस क्षेत्र में लोगों का आना जाना रोककर डायनामाइट में आग लगा दी। मूर्ति ढह गई, किसी को चोट भी नहीं लगी। फिर इसे घर तक पहुंचाने में तीन दिन लगे। खास तौर से बनाई एक गाड़ी में इसे रखकर कई बैल धीरे धीरे खींच कर ले गए। रास्ते में आवागमन काफ़ी देर तक बंद रहा। लोग मुझ पर हंसते और फब्तियाँ कसते दूर तक साथ रहे और दिन की सख्त गर्मी में तरह तरह के आदेश देता मैं साथ चला। हर ऊंची नीची जगह और कोने पर मूर्ति को रुकना पड़ता, जहाँ वह न आगे बढ़ पाती न पीछे हटती। रास्ते बंद हो जाते, अंधेरा बढ़ता जाता।
यह सारी कहानी अब मैं दोहराना नहीं चाहता। फिर रात भर सड़क पर मूर्ति के पास बैठा मैं इस तरह पहरा देता रहा। सर फेडरिक पीठ के बल ज़मीन पर पड़े खुली आंखों से ऊपर आसमान के तारे निहारते रहे। मुझे उनकी इस स्थिति पर अफसोस भी हुआ। कहा, आपको कठोर साम्राज्यवादी होने के कारण यह दिन देखना पड़ रहा है। बुराई का नतीजा अच्छा नहीं होता। फिर इसे मेरे छोटे से घर में आराम से रख दिया गया। सामने के कमरे में सिर और धड़ रखा गया और पेट तथा पैर दरवाजे से बाहर निकलकर सड़क पर रख दिए गए। मेरी कबीर गली के लोगों ने रास्ता रुकने का बुरा नहीं माना और खुशी से हर परेशानी को स्वीकार कर लिया। म्यूनिसिपल कमेटी ने मुझे धन्यवाद का प्रस्ताव पास किया। यह खबर मैंने अपने अखबार को भेजी, जिसके साथ दस इंच लंबी इसकी पूरी कहानी भी बयान कर दी। एक हफ्ते बाद चेयरमैन साहब बहुत परेशान हालत में मेरे घर आ पहुँचे। मैंने जालिम के सीने पर बैठा दिया उन्हें। वे बोले, तुम्हारे लिए एक बुरी खबर है, तुम यह अखबार में छपने न भेजते तो अच्छा होता, यह देखो। और उन्होंने बहुत से टेलीग्राम मेरी ओर बढ़ा दिए। ये तार भारत की करीब करीब सभी ऐतिहासिक संस्थाओं से आए थे, जिनमें मूर्ति को हटाने का विरोध किया गया था। हमें सर फेडरिक के बारे में धोखा हुआ था। लॉली नाम का जालिम एक और ही व्यक्ति था, जो सर वॉरेन हेस्टिंग के ज़माने में हुआ था, और फेडरिक लॉली एक सैनिक गवर्नर था जो गदर के बाद यहाँ आकर बस गया था। उसने जंगल साफ कराए और मालगुड़ी कस्बा बसाया। यहाँ उसने देश भर में पहली कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाई, पहला नहर का जाल बिछाया, जिससे सरयू नदी का पानी हजारों एकड़ बंजर पड़ी धरती की सिंचाई करने लगा। उसने यह और वह बहुत कुछ किया और सरयू की बाढ़ में ही, जहाँ वह उसके किनारे रह रहे सैकड़ों लोगों को बचाने गया था, उसकी मृत्यु हुई। वह पहला अंग्रेज़ था जिसने ब्रिटिश शासकों से कहा कि देश चलाने के मामले में भारतीयों को शामिल करना चाहिए। अपने एक पत्र में उसने कहा था, ब्रिटेन को किसी दिन स्वयं अपने हित में भारत छोड़ना पड़ेगा। चेयरमैन ने कहा, सरकार ने हमें मूर्ति को वापस लाने का आदेश दिया है। यह असंभव है, मैंने जोर देकर कहा। अब यह मूर्ति मेरी है और इसे मैं ही रखूँगा। मैं राष्ट्रीय नेताओं की मूर्तियाँ इकट्ठा करता हूँ। लेकिन इससे कोई प्रभावित नहीं हुआ। एक हफ्ते में देश भर से इस अखबार में सर फेडरिक लॉली की चर्चा होने लगी।
आम जनता उत्साहित हो उठी। मेरे घर के आगे लोग नारे लगाने लगे और प्रदर्शन करने लगे। उनकी मांग थी थी मूर्ति वापस नहीं लगाई जाए। मैंने हार कर यह कहा कि अगर म्यूनिसिपल कमेटी इसमें खर्च हुआ मेरा पैसा वापस कर दे तो मैं मूर्ति का कब्जा छोड़ दूँगा। जनता मुझे अपना दुश्मन समझने लगी। यह आदमी मूर्ति के साथ चोर बाजारी कर रहा है, उनका स्पष्ट मत था। दुखी होकर मैंने मूर्ति को बिक्री के लिए पेश कर दिया। एक बोर्ड पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखा, मूर्ति बिकाऊ है, ढाई टन बढ़िया धातु, आप किसी देशभक्त मित्र को इसे भेंट में दे सकते हैं। दस हज़ार रुपये से कम के आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। इससे लोग और भी भड़क उठे, चाहने लगे कि लात घूंसों से मुझे मारें, लेकिन देश में अहिंसा की परंपरा होने के कारण उन्होंने मेरे घर की पिकेटिंग करने का फैसला किया। वे झंडा हाथ में लेकर घर के आगे लेट गए और नारों से सड़क गूंजने लगी। एक थक जाता तो दूसरा उसकी जगह ले लेता। इस तरह पारियाँ बनाकर यह सत्याग्रह चलाया जाने लगा। घर में मूर्ति रखने की जगह बनाने के लिए मैंने पत्नी और अपने बच्चों को गांव भेज दिया था, इसलिए पिकेटिंग से मुझे कोई विशेष परेशानी नहीं हुई। हाँ, मुझे पीछे का रास्ता ज़्यादा इस्तेमाल करना पड़ता था। म्यूनिसिपल कमेटी ने मुझे प्राचीन वस्तुओं की सुरक्षा कानून के तहत एक नोटिस भेजा, जिसका मैंने समुचित उत्तर दे दिया। अब कानूनी दाव पेचों की लड़ाई शुरू हो गई मेरे और कमेटी के वकील के बीच। इसका एक दुष्परिणाम यह भी था कि लंबे लंबे पत्र व्यवहार से ढेरों कागजों से घर का रहा सहा हिस्सा भी ठसाठस भर गया। मैं मन में सोचने लगा कि यह मामला किस तरह ख़त्म होगा, कब वह दिन आएगा जब मैं घर में पैर फैलाकर आराम से सो सकूँगा। छः महीने बाद उपाय सामने आया। सरकार ने municipality से मूर्ति के बारे में रिपोर्ट की मांग की और इस तथा इसके अलावा उसकी और भी खामियों के तहत सरकार ने पूछा कि कमेटी को क्यों न भंग कर दिया जाए और नए चुनाव कराए जाएं। मैं चेयरमैन से जाकर मिला और कहा, अब आपको चाहिए कि कोई बड़ा काम कर दिखाएं, क्यों न आप मेरा घर लेकर उसे राष्ट्रीय स्मारक बना दें। यह मैं क्यों करूं? उन्होंने पूछा।
क्योंकि सर फेडरिक वहाँ हैं। मैंने उत्तर दिया, आप मूर्ति को पुरानी जगह नहीं ले जा सकेंगे, यह जनता के धन की बर्बादी होगी। इसलिए जहाँ है वह उसी जगह उसे स्मारक के रूप में बदल दें। मैं सही कीमत पर अपना घर आपको देने को तैयार हूँ, लेकिन कमेटी के पास इतना पैसा कहाँ है? उन्होंने उत्तर दिया। मैं जानता हूँ कि खुद आपके पास बहुत पैसा है, कमेटी के पैसों पर आप क्यों निर्भर करते हैं? यह आपका ऐसा काम होगा कि लोग देखकर दंग रह जाएंगे। देश भर में किसी ने ऐसा काम आज तक नहीं किया होगा। मैंने उन्हें समझाया कि अपने पैसों से घर खरीद कर कमेटी को दे दें, इस आपका इससे कहीं ज़्यादा पैसा चुनाव लड़ने में खर्च हो जाएगा। इस तरह कहने से बात उनकी समझ में आ गई। वे मान गए और कुछ देर तक बात करके रकम भी तय हो गई। कुछ दिन बाद अखबार में यह खबर छपी तो वे बहुत प्रसन्न हुए। मालगुड़ी की municipality के चेयरमैन ने सर फेडरिक लॉली की मूर्ति वापस खरीदकर राष्ट्र को भेंट कर दी है। उन्होंने निश्चय किया है कि नई जगह उसकी स्थापना कर दी जाए। municipality कमेटी ने एक प्रस्ताव स्वीकृत करके कबीर गली का नाम बदलकर Lawley Road रख दिया है। यह कहानी Malgudidays की कहानियों से ली गई है। आशा करती हूँ आपको यह कहानी पसंद आई होगी। लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें और कमेंट करें आपको यह कहानी कैसी लगी। और ऐसी ही अन्य कहानियों के लिए हमारे चैनल A-STORY2M को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।